गृहमंत्री amit shah Patna पहुंच चुके हैं और वो सीधे sushil modi के आवास की ओर बढ़ रहे हैं। परिजनों से मिलकर सांत्वना देंगे, sushil modi को श्रद्धांजलि अर्पित करेंगे। तो amit shah पहुंच चुके हैं Patna. बड़ी खबर इस समय की आपको बता रहे हैं, आपको हम सीधी तस्वीरें भी दिखाएंगे। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah एक बार फिर से बिहार के दौरे पर हैं। चुनावी कार्यक्रम है, लेकिन इस बीच amit shah ने समय निकाला sushil modi के घर पर जाने का। पार्टी के कद्दावर नेता, बिहार की बीजेपी के सियासत के सुमो अब नहीं रहे और sushil modi के आवास पहुंचे amit shah। सहयोगी आशुतोष का रुख करते हैं और उनसे जानते हैं क्या ताजा जानकारी है उनके पास। जी आशुतोष।
नहीं, बिल्कुल amit shah पहुंच चुके हैं और अंदर श्रद्धांजलि दे रहे हैं। ये उनका काफिला है और ये पहले से ही माना जा रहा था कि प्रधानमंत्री के आने के बाद गृह मंत्री का भी दौरा होगा और श्रद्धांजलि देने के लिए amit shah पहुंचेंगे और वो समय भी तय हो गया। लेकिन इस श्रद्धांजलि के बाद amit shah Patna में ही रुकेंगे और कल चुनावी सभा है उनकी, चुनावी सभा को भी संबोधित करेंगे। क्योंकि ये समय काफी कह सकते हैं महत्वपूर्ण था। चुनाव के बीच में बीजेपी के वरिष्ठ नेता sushil modi का देहांत हो जाता है, निधन हो जाता है और चूंकि sushil modi ने खुद चुनाव से पहले इस बात की घोषणा की थी कि वो अब चुनाव में प्रचार में शामिल नहीं हो पाएंगे, उनकी तबीयत ठीक नहीं है, उन्होंने प्रधानमंत्री को भी इस बात की जानकारी दी थी और उसके बाद sushil modi का निधन हो जाता है। तो स्वाभाविक तौर पर बीजेपी के जितने भी सीनियर लीडर थे, वरिष्ठ नेता थे, उन्होंने श्रद्धांजलि दी और अब बारी थी amit shah की। amit shah भी पहुंचे हैं श्रद्धांजलि देने के लिए और चूंकि चुनावी कार्यक्रम भी है, चुनावी कार्यक्रम की व्यस्तता के बीच अपना समय निकाल पाना बहुत महत्वपूर्ण होता है। बहुत टाइट शेड्यूल के बीच समय निकालना काफ़ी कठिन होता है, तो ऐसे में शेड्यूल निकाला गया है और अभी amit shah श्रद्धांजलि देने के लिए अब sushil modi के आवास पर पहुंचे हैं और इसके बाद जो कार्यक्रम तय है amit shah रात में ही रुकेंगे। और चूंकि अब जो बिहार में चुनाव की बात करें तो चुनाव फाइनल स्टेज में है और चुनाव फाइनल स्टेज में है और छठे चरण का भी चुनाव होना है, तो स्वाभाविक तौर पर जब Patna आगमन होता है, प्रधानमंत्री की बात करें या फिर गृह मंत्री की बात करें, तो एक रणनीति भी बनती है कि साथ ही साथ जो आने वाले समय में जो चुनाव हैं उन पर किस तरह से बेहतर प्रभाव किया जा सक डाला जा सकता है और किस तरह से लीड लिया जा सकता है, क्योंकि हर एक चरण का चुनाव महत्वपूर्ण है एनडीए गठबंधन के लिए और एनडीए के लिए, और हर एक चरण में दोनों ही गठबंधन की तरफ से लीड लेने की कोशिश की जाती रही है। तो स्वाभाविक तौर पर दो चरणों के चुनाव बचे हुए हैं और सबसे खास बात यह है कि ये पहला मौका है जब इतना इतने बड़े पैमाने पर समय दिया जा रहा है। प्रधानमंत्री के समय की तरफ से समय दिया गया, चुनावी सभाएं की गई और amit shah भी अब बिहार लगातार आ रहे हैं, उन्होंने भी अच्छा खासा समय दिया है। खासतौर से अगर कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व की तुलना की बात करें तो उस तुलना में बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व ने बेहतर समय दिया है। और अभी वो तस्वीर हम दिखा रहे हैं कि अमित शाह पटना में पहुँच चुके हैं और सुशील मोदी के आवास पर है, श्रद्धांजलि दे रहे हैं। लगभग यहाँ 10 मिनट का कार्यक्रम है और 10 मिनट के कार्यक्रम के बाद पटना के एक होटल में वो रुकेंगे। साथ ही साथ एक और बड़ा कार्यक्रम पटना में हो रहा है, लेजर शो का आयोजन किया गया है पटना के दीघा घाट पे, और मोदी सॉन्ग भी वहां पर चलाया जाएगा। एक सॉन्ग के जरिए कैंपेन चलाया जाएगा, जो कि आखिरी चरण जो है, अगर छठे चरण की बात करें तो छठे चरण का चुनाव प्रचार खत्म हो चुका है और इसके बाद जो आखिरी चरण का जो चुनाव होगा, सातवें चरण के चुनाव प्रचार के लिए ही प्रचार अभियान को और तेज किया जाएगा। तो ये सातवें चरण के चुनाव प्रचार के लिए ये ड्रोन शो का आयोजन किया जा रहा है। देखना होगा कि अमित शाह वहां जा पाते हैं या नहीं जा पाते हैं। फिलहाल उसकी प्रॉपर जानकारी अभी मीडिया के पास नहीं आ सकी है और मीडिया के पास सिर्फ ये जानकारी है कि अमित शाह यहाँ पर स्टे करेंगे, पटना में स्टे करेंगे। तो वो तस्वीर हम दिखा रहे हैं आपको लाइव। और हर हर दौरा, चूंकि देश के गृह मंत्री हैं और बीजेपी के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुके हैं, तो हर एक दौरा काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि अगर रणनीति की बात करें तो स्ट्रैटेजी बनती है और इस स्ट्रैटेजी के आधार पर ही जो चुनाव में लीड लेने की कोशिश होती है वो की जाती है। तो फिलहाल देश के गृह मंत्री
बिल्कुल आशुतोष, एक चीज और समझना चाहेंगे, क्या सुशील मोदी के आवास पर पार्टी के और कोई नेता हैं या फिर अमित शाह का पार्टी के अन्य पदाधिकारियों के साथ जिस तरह से प्रधानमंत्री कार्यालय पहुंचे थे वहां कोई मुलाकात का कार्यक्रम है?
नहीं, अभी जो हमने देखा कि अभी अनिल शर्मा एमएलसी हैं और जो कि सुशील मोदी के बेहद करीबी थे, बिहार बीजेपी के संगठन में बड़ी भूमिका निभा रहे हैं, वो यहाँ पर मौजूद हैं। राजेंद्र गुप्ता भी एमएलसी हैं, वो पार्टी के बहुत पुराने नेता रहे राजेंद्र गुप्ता, वो अमित शाह के साथ खुद उनकी गाड़ी पर आए थे। तो ये दो बड़े नेता नजर आए अभी। फिलहाल इसके बाद कोई कार्यक्रम जैसे तय हुआ था कि प्रधानमंत्री अगर पटना आ रहे हैं तो उनका एक कार्यक्रम सुशील मोदी के आवास पर जाने के बाद बीजेपी कार्यालय जाने का भी बना था, दफ्तर जाने का बना था। लेकिन फिलहाल अभी कोई शेड्यूल में ये नहीं है कि अमित शाह बीजेपी दफ्तर जाएंगे, क्योंकि ये कोई भी शेड्यूल में तय नहीं किया गया है। हाँ, ये जरूर होगा कि जब होटल, जिस होटल में अमित शाह रुकने वाले हैं वहां पर बीजेपी नेताओं की जरूर मीटिंग हो सकती है। और चूंकि आमतौर पर ये मैंने पहले भी कहा कि जब भी इस तरह का दौरा होता है शीर्ष नेतृत्व का, तो एक मीटिंग ज़रूर पार्टी के पदाधिकारियों की होती है, क्योंकि मैंने पहले भी कहा कि जो चुनाव है वो अंतिम पड़ाव पर है, तो अंतिम पड़ाव पर और किस तरह की स्ट्रैटेजी, किन एजेंडों को लाया जा सकता है और किन एजेंडों को लाने के बाद फ़ायदा होगा, क्योंकि आपने देखा कि बीते दिनों छपरा का जो इंसिडेंट हुआ था उसको लेकर के सियासत काफ़ी तेज हुई और कहीं ना कहीं ये लग रहा था कि ये मामला काफ़ी आगे बढ़ सकता है और यही वजह रही कि वहाँ पर इंटरनेट को पूरी तरीके से प्रतिबंधित कर दिया गया, क्योंकि उसकी आंच जो है वो दूसरे जिलों तक पहुँच सकती थी और उसका प्रभाव चुनाव के दूसरे चरण पर भी पड़ सकता था। लेकिन अभी जो amit shah का दौरा हुआ है, अब इस इस इंसिडेंट के बाद वो क्या सोचते हैं, क्या कल कोई नई स्ट्रैटेजी के तहत, नए स्टेटमेंट के तहत उनका भी यहाँ पर अलग एक विचार देखने को मिलेगा। और चूंकि यहाँ पर चुनावी दौरा भी होना है, तो आप देखिए तस्वीरों में हलचल बढ़ गई है और निकलने वाला है amit shah. मैंने पहले भी कहा था लगभग 10 मिनट का शेड्यूल यहाँ पर तय है और कुछ ही देर में amit shah यहाँ से निकलेंगे। तो मैंने कहा कि बता रहा था कि किस तरह की स्ट्रैटेजी है, चूंकि जो घटना हुई छपरा की उसकी कहीं ना कहीं वो मामला किस मोड़ जाता है और amit shah उसको किस नज़रिए से देखते हैं वो चुनावी सभा में कार्यक्रम के दौरान पता चलेगा। तो ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं लाइव और, और आपको ये तस्वीर हम दिखा रहे हैं और स्वाभाविक तौर पर वो उस सभा में amit shah का जो स्टेटमेंट होगा उस पर भी सबकी निगाहें टिकी होंगी कि वो छपरा के इंसिडेंट को कैसे देखते हैं। क्योंकि अब चुनाव अपने आखिरी दौर में है तो आखिरी दौर में क्या स्थिति वो महसूस करते हैं। और ये माना जाता है कि चुनाव से पहले, क्योंकि आप amit shah अभी रहेंगे, उसके बाद ठीक जिस दिन चुनाव होना है छठे चरण का, उस दिन भी प्रधानमंत्री का दौरा है और amit shah बाहर निकल रहे हैं। आप देखिए तस्वीरों में वो निकल चुके हैं और अभी गाड़ी में बैठ रहे हैं और अभी वो देखिए आप किस तरह से हाथ जोड़कर उन्होंने अभिवादन किया, क्योंकि बहुत सारी पब्लिक जो है वो अपने घरों के छतों पर खड़े होकर amit shah का, आप देखिए जो बच्चे हैं वो हाथ हिला रहे हैं और उन्होंने amit shah का अभिवादन स्वीकार किया। क्योंकि ये माना जाता है कि जब भी शीर्ष नेतृत्व शीर्ष नेतृत्व शीर्ष शीर्ष नेतृत्व जब पहुंचते हैं बिहार में चुनाव के दरमियान में, पब्लिक देखिए हाथ हिला करके उनका स्वागत कर रही है और शीर्ष नेतृत्व जब बिहार पहुंचते हैं, आप देखिए amit shah निकल रहे हैं और उनके साथ राजेंद्र गुप्ता भी मौजूद हैं। और शीर्ष नेतृत्व चुनाव के वक्त जब जिस क्षेत्र में होता है, बिहार की बात करें या फिर कहीं की बात करें, उसका प्रभाव जरूर पड़ता है। और यही वजह है कि प्रधानमंत्री का कार्यक्रम हो या amit shah का कार्यक्रम हो, चुनाव के इर्द गिर्द, चुनाव के आसपास अगर इस तरह का कार्यक्रम देखने को मिलता है तो ये स्वाभाविक माना जाता है कि इसका असर चुनाव पर भी पड़ सकता है, क्योंकि छठे चरण का चुनाव होना है, कल चुनाव प्रचार होने हैं amit shah के, उसके बाद प्रधानमंत्री का उसके अगले दिन चुनाव प्रचार होना है और उस दिन चुनाव भी है, वोटिंग भी है। तो ये।
चलिए, तो बहुत बहुत धन्यवाद आशुतोष इस तमाम ताजा तस्वीरों और जानकारियों के लिए।